Welcome friends Self Adhyan पर। आज की क्लास में Tally Prime के अंदर हम जीएसटी परचेज बिल बनाना और जीएसटी सेल बिल बनाना सीखेंगे, जिससे हम पूरा ओवरऑल अकाउंटिंग एंड इन्वेंट्री को भी मेंटेन करना आज की वीडियो में कवर अप करेंगे। सबसे पहले यहाँ हम एग्जाम्पल लेते हैं कि हम पाँच परसेंट जी एस टी से परचेज के और सेल के बिल बनाना चाहते हैं। सेम एज हम अदर जीएसटी रेट से भी अलग बिल बना सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर एक फर्म क्रिएट कर लेते हैं और फर्म का नाम हमने यहाँ पर दे दिया है आर के गारमेंट्स। यहाँ से हमें फर्म का जो भी डिटेल्स है, स्टेट है, वो सभी चीज़ें पास करानी है। उसके बाद कंट्रोल ए से हमने इस चीज़ को सेव कर दिया। Then हमें यहाँ से जीएसटी की फीचर्स को भी एक्टिवेट करना है। फर्म का जीएसटी नंबर हम यहाँ पर मेंशन कर देते हैं कि फर्म रजिस्टर्ड एक फर्म है और उसका जो जीएसटी नंबर है जो दिल्ली में इस्टेब्लिश है, यहाँ उसका जीएसटी नंबर हमने एग्जाम्पल के लिए पास करा दिया है। और जो पीरियोडिसिटी ऑफ जीएसटीआर है, मंथली वो फिल आउट करते हैं या क्वार्टर, तो यहाँ से मंथली सेट कर देते हैं। ई वे बिल अभी हम सेट कर देते हैं नो, क्योंकि हम लोकल सेल और लोकल परचेज को आज की क्लास में कवर अप करेंगे। यहाँ से हमने कंट्रोल ए से सारे डिटेल्स को करा दिया है सेव। अब यहाँ पर हम अगर पहले बनाना चाहें क्रिएट से पहले पार्टी की डिटेल्स जिनसे हमने परचेज किया है, मेहता गारमेंट से हमने परचेज करा है और सनड्राई क्रेडिटर में लेते हुए उसे पास करेंगे, क्योंकि हम एक रजिस्टर्ड फर्म है और हमने रजिस्टर्ड फर्म से ही माल ख़रीदा है। वो फर्म कहाँ की है वो हमें डालना है। लोकल हमने करा है तो दिल्ली से ही हम यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ से रेगुलर रखते हुए उस फर्म का जीएसटी नंबर, तो एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पर जीएसटी नंबर डाल दिया है और आप चाहें तो जीएसटीआर डिटेल्स के अंदर से भी वो डिटेल्स पास करा सकते हैं। नॉर्मली हमने बाहर ही जीएसटी नंबर डाल दिया है, इसको हम सेव करा देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर लोकल परचेज से एक लेज़र बनाएंगे एट the rate five percent. आपको ध्यान रखना है कि आप अगर अलग अलग ट्रैकिंग करना चाहते हैं, लोकल परचेज पाँच परसेंट से, लोकल परचेज बारह परसेंट से, अठारह परसेंट से, अगर आपके मल्टीपल जीएसटी के आइटम्स हैं तो आप इस तरीके से लेजर्स को क्रिएट करेंगे। एक पूरा तरीका है इसी तरीके से लेजर्स क्रिएट करने का। Local purchase, inter state purchase, आपको अलग अलग उस तरीके से बनाना होगा। इसी कंपनी के अंदर हम आगे वर्क को कंटिन्यू करेंगे तो सीखते रहेंगे। आज की क्लास में तो मैं आपको पाँच परसेंट से एग्जांपल बता रहा हूँ। लोकल पाँच परसेंट से हमने यहाँ पर लोकल परचेज डाल दिया है।
परचेज अकाउंट्स में रखते हुए हमने यहाँ से इसे एज अ गुड्स, जो हम प्रोडक्ट की सेल करेंगे या परचेज करेंगे एज अ गुड्स हम करेंगे, यहाँ से हमने इसको पास करा दिया है। उसके बाद जो हमारे सेंट्रल और गुड्स सर्विस टैक्स हैं उसमें हमने इनपुट सीजीएसटी डाला है। पहले इनपुट सीजीएसटी ढाई परसेंट, क्योंकि अगर पाँच परसेंट है तो ढाई परसेंट सेंट्रल और ढाई परसेंट स्टेट का हमारा रहता है। और परचेज के लिए हम इनपुट यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं। इनपुट सीजीएसटी ढाई परसेंट से हमने डाला है ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस, जीएसटी में लेते हुए सेंट्रल एंड ढाई परसेंट से हमने यहाँ पर टैक्स का रेट पास करा दिया है जो विजिबल होगा हमारे इनवॉइस में। इसी तरीके से input state goods service tax at the rate ढाई परसेंट हमने यहाँ पर डाला है ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में रखते हुए जीएसटी, और यहाँ से हमने इसे रखा है स्टेट टैक्स के अंदर ढाई परसेंट से ये हमने इसे पास करा दिया है। उसके बाद हमारा रहेगा पोर्शन सेल का, जो हम बाद में करेंगे, पहले हम परचेज करके देखते हैं। यहाँ पर हमने लेज़र क्रिएट कर लिए हैं, कुछ ग्रुप्स हम बना देते हैं। जैसे हमारा जो प्रोडक्ट है वो गारमेंट्स से रिलेटेड है, हमने ग्रुप बना दिया है गारमेंट्स का। और यहाँ से यूनिट ऑफ मेज़र हमें डालना है। पीसीस जो हम क्वांटिटी सेल करेंगे वो पीस के अंदर सेल कर रहे हैं, बीस पीस पचास पीस। तो यहाँ से यूनिट क्वांटिटी कोड भी आपको डालना है पीसीस के अंदर। और उसके बाद हमारा अगर लोकेशन है लोकेशन डाल सकते हैं, कैटेगरी है, अलग अलग टाइप का ब्रांड है डाल सकते हैं। अदरवाइज सीधा हम आइटम पे जाएंगे और इसी के अंदर हम जीएसटी भी एप्लीकेबल करेंगे, यानी कि आइटम के अकॉर्डिंग हमारा जो टैक्स चार्ज होगा वो हमें यहीं पास कराना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर ले लेता हूँ शर्ट, और शर्ट के अंदर मैंने इसका ग्रुप डाल दिया है गारमेंट्स यूनिट्स पीसीस। आप अगर भूल जाते हैं तो ऊपर यहाँ पर फीचर्स जुड़ चुका है Tally Prime के अंदर कि आप सीधा सीधा यहाँ से भी डायरेक्टली क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप सीधा आइटम पे आएँ तो भी आप यहाँ से ग्रुप और यूनिट सीधा सीधा क्रिएट कर सकते हैं, आपको पहले क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से जीएसटी डिटेल आपको डालना है क्योंकि आपको डिस्क्रिप्शन डालना होगा। ये डिटेल्स आप देखें यहाँ पर F12 की को प्रेस करके आपको मिलेगी। आप चाहते हैं अलाउ करना, H S N S S C code डालना, आप चाहते हैं वैल्यूएशन टाइप चेक करना, जीएसटी टाइप, वो सारे डिटेल्स आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है जैसे शर्ट, और शर्ट का जो भी एचएसएन कोड है वो हम यहाँ पर डाल देते हैं six one zero five nine zero. On value जो भी हमारी वैल्यू होगी शर्ट की उसके ऊपर हमें टैक्सेबल अमाउंट कैलकुलेट करना है और यहाँ से पाँच परसेंट यानी कि ढाई ढाई परसेंट सेंट्रल, ढाई परसेंट स्टेट का चार्ज हो जाएगा। और ऐसे ही हम शर्ट के बाद जो भी हमारे आइटम्स हैं वो सब हमें पास कराने हैं, शर्ट, जीन्स, जो भी आइटम्स हैं वो हमें डाल देना है और टैक्स रेट हमें जीएसटी डिटेल्स के अंदर जाते हुए पास कराना है।
तो यहाँ से मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर जीन्स का एचएसएन कोड डाल देता हूँ और टैक्सेबल लेते हुए पाँच परसेंट। तो गुड्स हम बना चुके हैं, हमारे पास पार्टी तैयार है, हमने लोकल परचेज का लेजर बना लिया है और हम अब इसका एक वाउचर क्रिएट करेंगे। ट्रांजैक्शन के अंदर वाउचर आप देख पाएंगे यहाँ पर और F9 आपको प्रेस करना है। F9 की प्रेस करते ही सप्लायर इनवॉइस नंबर सबसे पहले आपको दिख रहा होगा। सपोज आज की डेट में मैं परचेज कर रहा हूं और आज की डेट मुझे यहां पर F2 से पास करानी है, 18 नवंबर। तो नॉर्मली आप अगर यूज़ कर रहे हैं एजुकेशनल Tally तो, तो यहाँ पर 18 नवंबर एक्सेप्ट नहीं होगी because of educational Tally है, और अगर ओरिजिनल Tally होती तो यहाँ पर 18 नवंबर एक्सेप्ट हो जाती। फिलहाल हम मान के चल रहे हैं कि हम इसकी एंट्री एक नवंबर को यहाँ से पास करा रहे हैं। एक नवंबर को हम परचेजेस कर रहे हैं और सप्लायर का जो इनवॉइस नंबर है और वो हमने यहाँ पर डाल दिया, जो हमें बिल मिला है उसका इनवॉइस नंबर हमने डालते हुए जिस डेट को हमें वो इनवॉइस मिला है, जिस डेट में हम एंट्री डाल रहे हैं वो चीज़ पास कराएंगे। यहाँ पर मेहता गारमेंट्स जिससे हमने परचेज करा है उसका नाम डालते हुए कंट्रोल ए हमने यहाँ से इस स्क्रीन को पास करा दिया है और एड्रेस हम डाल सकते हैं पार्टी का। इसके बाद परचेज, जैसा कि आप देखें लोकल परचेज अभी शो हो रहा है because हम लोकल परचेज की ट्रांजैक्शन चढ़ा रहे हैं। लोकल परचेज पाँच परसेंट से हमने डाला है और एंटर करने पर हमें यहाँ पर आइटम्स की लिस्ट डालनी होगी। सपोज हम अभी 50-50 पीसेस परचेज कर रहे हैं, 50 पीस हमने जीन्स के परचेज कर रहे हैं 400 के हिसाब से, और शर्ट के भी हमने 50 पीस ही रिसीव करे हैं 300 के हिसाब से। टोटल आप देखें पैंतीस हज़ार का यहाँ पर प्रोडक्ट है। और यहाँ पर हमें अगर पहले ही अपना जीएसटी टैक्सेशन चेक करना हो, आपको यहाँ से मोर डिटेल पे जाना होगा। ऑल्ट आई आप यहाँ से प्रेस कर सकते हैं मोर डिटेल के लिए। अगर डबल लाइन है तो आप देखें जैसे आई के नीचे डबल लाइन है तो डबल लाइन का मतलब है यहाँ से कंट्रोल सी। तो कंट्रोल आई हमने प्रेस करा, हमने यहाँ पर डिटेल्स चेक करनी है जीएसटी टैक्स एनालिसिस रिपोर्ट्स, और आप देखें कि सत्रह सौ पचास रुपये का यहाँ पर टैक्स हमें शो हो रहा है। अब सत्रह सौ पचास में जीन्स के ऊपर थाउजेंड का टैक्स है और शर्ट के ऊपर साढ़े सात सौ रुपये का। यहाँ पर आप पूरा क्लियरली ऑल्ट एफ वन से डिटेल चेक कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर इनपुट सीजीएसटी का और इनपुट एसजीएसटी का लेजर पास करा देते हैं। टोटल हमारा जो टैक्स था वो input central goods service tax और स्टेट गुड्स सर्विस टैक्स में लग चुका है। अगर बिल हमें राउंड करना होता तो हम राउंड लेजर ले लेते, लेकिन यहाँ पर हमारा कोई डेसिमल अमाउंट नहीं है, तो फिलहाल तो हम बिना विदाउट राउंड के ही इस इनवॉइस को यहाँ से पास कर रहे हैं। और एक नया बिल जो कि मेहता गारमेंट्स के नाम से हमने पास कराया है, वो हम यहाँ पर पास करा देंगे। आप चाहें तो बिल नंबर भी रख सकते हैं या अपनी मर्जी से भी कोई नया रेफरेंस यहाँ से पास करा सकते हैं। ऐसा करने के बाद हमने ये इनवॉइस पास करा दी है और 50-50 पीसीज जो हमने परचेज करे हैं उस पर हमने एडवांस टैक्स पे कर दिया है। अगर हम बैलेंस शीट की बात करें ऑल्ट एफ वन तो हमारा ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस आप देखेंगे सत्रह सौ पचास रुपये का माइनस में शो हो रहा है। इसका मतलब हमने ऑलरेडी खरीदते समय टैक्स सरकार को पे कर दिया है। अब जैसे जैसे हम प्रोडक्ट बेचेंगे यहाँ पर पहले हमारा दिया गया टैक्स कन्वर्ट होगा और बाद में अगर ये पॉजिटिव अमाउंट में बदलता है वो अमाउंट हमें टैक्स पे करना होता है। जैसे कि हमने परचेज इनवॉइस बना के देखा, अब हम एक सेल इनवॉइस और देख लेते हैं। हम एक पार्टी यहाँ पर बना लेते हैं, पार्टी का लेज़र यहाँ पर पवन नाम से पार्टी हमने क्रिएट कर दी है और हम इसे एज अ कंज्यूमर पास करा रहे हैं। इसका मतलब हम एक कंज्यूमर को कुछ प्रोडक्ट बेच रहे हैं। सन्ड्री डेटर में हमें यहाँ पे पास कराना है और आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन टाइप रखना है कंज्यूमर। आप चाहें तो डीलर को भी माल बेच सकते हैं। जैसे मैंने एक डीलर से माल खरीद के दूसरे डीलर को माल दे दिया तो उसके लिए फिर आपको रेगुलर डालना है। अगर रेगुलर डीलर है, अनरजिस्टर्ड है तो अनरजिस्टर्ड पास कराना है और कंपोजिशन डीलर है तो कंपोजिशन डीलर आपको लेना है। इनको डिटेल में हम आगे की वीडियोस में जानेंगे। फिलहाल हम यहाँ से कंज्यूमर पास करा देते हैं। उसके बाद जैसा कि हमें सेल करना है लोकल में ही, तो local sale at the rate पाँच परसेंट से हमने एक लेज़र बनाया जिसे सेल अकाउंट में हमें यहाँ से रखना है और गुड्स लेते हुए हमने इसको पास करा दिया। इसके बाद हमें output C G S T at the rate two point five percent duties and taxes में लेते हुए जी तो यहाँ से जीएसटी लेते हुए आउटपुट में हमने सेंट्रल गुड्स को टैक्स को क्रिएट करा है और ढाई परसेंट यहाँ से हमने इसको पास करा दिया। इसी तरीके से output S G S T at the rate ढाई परसेंट से हमें लेना है और यहाँ से हमें जीएसटी स्टेट टैक्स और ढाई परसेंट का यहाँ से अमाउंट डालना है, परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन। अब सीधे हम चलते हैं इनवॉइस की तरफ। इनवॉइस बनाने के लिए हमें जाना होगा अकाउंटिंग वाउचर के F8 बटन पे, सेल इनवॉइस। एंड यहाँ से आप देखेंगे हमने पवन नाम की पार्टी क्रिएट की है। कंट्रोल ए अगर हमारे पास डिस्पैच डिटेल्स अवेलेबल नहीं है। इन चीज़ को हम जब क्लियर करेंगे जब हम परचेज ऑर्डर के अगेंस्ट माल डिस्पैच करेंगे, रिसीव करेंगे, सेल ऑर्डर, परचेज ऑर्डर, ये आगे आने वाली वीडियोस में हम पूरा क्लियरली हर स्टेप्स को सीखेंगे। फिलहाल यहाँ से कंट्रोल ए से इस स्क्रीन को पास कर देते हैं। एड्रेस यहाँ पर डाल देंगे, जिस एड्रेस पर हम पवन को माल डिस्पैच कर रहे हैं आ, वो एड्रेस हमने डाल दिया है।
और कंट्रोल ए से स्क्रीन सेव करते हुए लोकल सेल हम यहाँ से ले रहे हैं। हमने जीन्स के 30 पीसेस यहाँ से सेल किए हैं बारह सौ रुपये के हिसाब से, और यहाँ से शर्ट के 30 पीस सेल किए हैं सात सौ रुपये के हिसाब से। तो हमारा सेल प्राइस डिफरेंट हो सकता है क्योंकि ये हमारा प्रॉफिट है, लेकिन इस पे जो टैक्स बनेगा, कैलकुलेट होगा, वो हमारे इनपुट टैक्स से कट कर जितना भी टैक्स बचेगा वो हमें गवर्नमेंट को पे करना होगा। तो वो देखेंगे, अगर आप रिपोर्ट देखना चाहें तो कंट्रोल आई और यहाँ से टैक्स एनालिसिस की रिपोर्ट्स को आप देख सकते हैं कि कितना टैक्स यहाँ पर चार्ज हो रहा है। आप देखेंगे जीन्स पे अठारह सौ रुपये और शर्ट पे यहाँ से एक हज़ार पचास रुपये का टैक्स लग रहा है। यहाँ से हम इनपुट नहीं लेंगे, आउटपुट लेंगे, क्योंकि सेल पर हमारे आउटपुट टैक्स लगते हैं, output CGST and output SGST। और ये हमने यहाँ से नया बिल इस पार्टी का भी पास करा दिया है। जब हम पार्टी से पैसा रिसीव करेंगे तो इस बिल के अगेंस्ट हम पैसा लेंगे, वो चीज़ें भी अभी हम चेक करेंगे। फिलहाल हमने यहाँ से सेल बिल पास करा दिया है और आपको अगर मैं बैलेंस शीट चेक कराता हूँ ऑल्ट एफ वन करके, आप देखेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस अब पॉजिटिव अमाउंट में शो कर रहे हैं। इसका मतलब कि हमें ग्यारह सौ रुपये गवर्नमेंट को पे करना है। आप पूरी डिटेल देखने के लिए इस पर एंटर करेंगे, आप देखेंगे आउटपुट आपका कितना था, सेल चौदह सौ पच्चीस रुपये का था, इनपुट आपका टोटल आठ सौ पचहत्तर था। तो यहाँ से जो अमाउंट आपका निकल के आता है वो टोटल अमाउंट साढ़े पाँच सौ के आसपास सीजीएसटी का और एसजीएसटी का टोटल ग्यारह सौ हमें पे करना है। फिलहाल हम यहाँ से रिपोर्ट्स देखते हैं, डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स के अंदर से जीएसटीआर रिपोर्ट्स, आप देखेंगे जीएसटीआर वन की रिपोर्ट्स, यहाँ से आपको डेट बदलना होगा। डेट के बाद आप चेक कर पाएंगे B to C small invoice आपको चेक हो रहा है क्योंकि हमने कस्टमर को यहाँ से माल बेचा है और सत्तावन हज़ार का टोटल इनवॉइस था। इसी तरीके से G S T R two reports में भी हम यहाँ से डेट चेंज कर देंगे और ये बी टू बी इनवॉइस है क्योंकि हमने रजिस्टर्ड पार्टी से माल खरीदा है और इस पे हमारा जो टोटल आईटीसी बनता है सत्रह सौ पचास रुपये का। तो ये चीज़ आप चेक कर सकते हैं जीएसटीआर वन और टू के अंदर। होपफुली Purchase Invoice और सेल इनवॉइस जीएसटी के साथ आपको बनाना आ चुका है। मैं आपको एक रिसिप्ट करके दिखा देता हूं एंट्री को। जैसे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स के अंदर अगर आप स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स चेक करें, आउटस्टैंडिंग पेबल, क्योंकि मेहता गारमेंट से हमने माल खरीदा था छत्तीस हज़ार सात सौ पचास का और हमने बेचा था पवन को, ये अमाउंट आप देख पा रहे हैं फिफ्टी नाइन थाउजेंड एट फिफ्टी का, जिसका बिल अभी यहाँ से हमें रिसीव नहीं हुआ है। मान लेते हैं एक दिसंबर को हमें पेमेंट मिल चुकी है, तो F2 से हमने एक दिसंबर यहाँ से डेट डाला एफ सिक्स हमने यहाँ पर पास कराया और कैश या बैंक के रूप में जिससे भी हमें पैसा जिस पेमेंट मोड में मिल रहा है, जिस पार्टी से मिल रहा है, वो हमें यहाँ पर डालना है। एग्जाम्पल के लिए पचास हज़ार रुपये हमें हमारे बिल के अगेंस्ट मिल चुका है, जो कि था fifty nine thousand eight fifty का। और यहाँ पर जब हम बिल रिसीव कर चुके हैं, अब हम जाकर अगर स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स देखें, आउटस्टैंडिंग में रिसीवेबल बैलेंस चेक करें, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें शो हो रहा है नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये, बिकॉज हमने पचास हज़ार का पेमेंट पवन नाम की पार्टी से रिसीव कर लिया है। और ये पूरी डिटेल्स हम यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और टैक्सेशन रिपोर्ट के साथ।